Hello everyone, welcome back to the new video of zordguy. So आज हम सबसे पहले बात करते हैं Devara glimpse movie teaser review के बारे में। फाइनली इस मूवी का एक टीजर टाइप वीडियो रिलीज हो गया है जिसपे लोगों के काफी एवरेज रिव्यू जा रहे हैं। जैसे कि पीजे एक्सप्लेन के अकॉर्डिंग इसमें वो रियलिज्म वाली फीलिंग नहीं है।
ठीक ही था। I mean यार ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं था, फर्स्ट लुक चल गया। I mean वो रियलिज्म, I mean यार वो काफ़ी सेट वाली फीलिंग आ रही थी कि हाँ सेट पे किया हुआ उन्होंने, और ऑब्वियस सी बात है कि कितना ही कर सकते हैं। खैर ठीक ही था, ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं था मेरे लिए। देखते हैं बाकी ये किस बारे में पायरेट्स वायरेट्स की कहानी लग रही है।
वहीं दूसरी तरफ मोहित वर्ष के इसके कुछ शॉर्ट्स बहुत ही अच्छे लगे। लाइक यहाँ पे वो कुछ शॉर्ट्स के फोटो भी शेयर किए और ऊपर लिखे कि this one has some really cool shots, what do you think. बाकी आपको इस टीजर को देख के क्या लगा है कमेंट में बता देना। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं एक और तेलुगु फिल्म हनुमान के बारे में। सो अभी एक बहुत बड़ी न्यूज आ रही है कि हनुमान मूवी के टीम ने ये डिसाइड किया है कि उस फिल्म से आने वाली हर एक टिकट पे वो 5 रुपए अयोध्या के राम मंदिर के लिए कंट्रीब्यूट करने वाले हैं। यस, इस चीज का अनाउंसमेंट हनुमान टीम के ही मेंबर एक्टर चिरंजीवी किए हैं। जैसे कि इस ट्वीट को आप रीड भी कर सकते हो। Telugu film Hanuman has decided that Rs 5 from each ticket of the film will be contributed towards the Ram Mandir in Ayodhya. Actor Chiranjeevi made this announcement on the behalf of film Hanuman team. Alright, next बात करते हैं भूल भुलैया 3 और विद्या बालन के बारे में, जिनको आप मंजुलिका के रूप में फर्स्ट एपिसोड में या कह लो कि भूल भुलैया के फर्स्ट पार्ट में देखे थे। सो अभी इनके बारे में ऐसा न्यूज आ रहा है कि भूल भुलैया 3 के अंदर मंजुलिका के रूप में विद्या बालन फिर से बैक कर सकती हैं। लाइक आप इस बारे में एक ट्वीट भी देख सकते हो। Reportedly Vidya Balan will be back as Manjulika in Bhool Bhulaiyaa 3। If the development comes true then will have a sure blockbuster this Diwali. OG Manjulika is enough to take the buzz sky high. इस चीज पे आशीष चंचलानी भी रिएक्ट किए। वो लिखे कि man make this no way home moment and convince king to come back, this will set screens on fire. बाकी और भी लोग इस न्यूज को सुन के काफी ज्यादा खुश है, तो आप लोग इसके लिए कितना एक्साइटेड हो। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं लक्षद्वीप और आईपीएल के बारे में। सो क्या इस साल आईपीएल भी लक्षद्वीप में करवाए जाने वाले हैं? क्योंकि अभी जिस तरीके से लक्षद्वीप का क्रेज बढ़ रहा है उसके हिसाब से अभी मैंने एक मीम देखा जिसमें आप साफ साफ देख सकते हो इस पिक्चर में जय शाह और अमित शाह है और ऊपर लिखा हुआ है आईपीएल के 2 मैच इस बार लक्षद्वीप में भी करवा देना। सो ये तो एक मस्ती मजाक है, बट अगर रियलिटी देखी जाए तो यहाँ पे लक्षद्वीप में लोगों को ले जाने के लिए आईपीएल की भी जरूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि इसके पीछे का रीजन ये है क्योंकि वहाँ पे मोदी जी के जाने के बाद ऑलरेडी वहाँ पे इतने सारे लोग जाना शुरू कर दिए हैं, चाहे वो सेलिब्रिटीज हो, यूट्यूबर्स हो या कोई इन्फ्लुएंसर्स हो। उसकी वजह से अब लक्षद्वीप के होटल सोल्ड आउट होना शुरू हो गए हैं। यस, आपको बता दें मैक्सन जो कि एक यूट्यूबर है वो भी लक्षद्वीप में अभी गए हुए हैं और मेक माई ट्रिप का एक स्क्रीनशॉट शेयर किए जिसमें आप साफ साफ देख सकते हो लिखा हुआ है sold out on Make My Trip, sorry all hotels in Lakshadweep are sold out on Make My Trip, please change your dates and search criteria. So इसी को शेयर करते हुए मैक्सटन ऊपर लिखे कि lol Lakshadweep sold out, power of Narendra Modi ji. Okay, next बात करते हैं Fukra Insaan के बारे में। सो आज Fukra Insaan Sandeep Maheshwari वर्सेस विवेक बिंद्रा के कंट्रोवर्सी के ऊपर रिएक्ट किए और वो अपना ओपिनियन बताया कि इस कंट्रोवर्सी में कौन सही है कौन गलत है। आप लोग खुद देखो।
Very sad to hear Vivek Bindra sir, जो आपकी वाइफ के आपने गलत करा। मतलब मैं बड़ा हैरान था क्योंकि इनकी वीडियोस मेरे हिसाब से सबने यूट्यूब पे जो जो है उन्होंने देखी होगी। और अब जब ऐसी सिचुएशन आती है कि भाई I feel जो लड़के लाइक जो मेन अपनी वाइफ पे हाथ उठाते हैं या फिर उसको कुछ मतलब फिजिकली अब्यूज करते हैं, they are The most weakest man on this planet. The controversy जितना मैं समझा हूँ, Sandeep sir is very right and full support Sandeep sir, we are with you. तुम लोग कह रहे हो तुम्हारे साथ होने से क्या है।
ओके, नेक्स्ट बात करते हैं टोटल गेमिंग के बारे में।
<laughs>
सो जैसा कि आप सभी को पता है कि टोटल गेमिंग का फेस रिवील हो चुका है, बट क्या वो फेस रिवील फेक है? अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी फेस रिवील होने के इतने दिन बाद टोटल गेमिंग अपने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी शेयर किए जिसमें लिखे कि यूएनए के साथ रियल फेस रिवील सून, और साथ ही साथ वो अपने ब्रॉडकास्ट चैनल का भी एक मैसेज शो किए जिसमें लिखा हुआ था कि 2-3 दिन में रियल फेस रिवील वीडियो आने वाला है। अब इसी के बाद बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि क्या उनका जो पहले वाला फेस रिवील हुआ है वो फेक है या रियल है। सो इस स्टोरी के अकॉर्डिंग टोटल गेमिंग का अभी रियल फेस रिवील नहीं हुआ है, बट मेरे ख्याल से ऐसा नहीं होने वाला है, कहीं ना कहीं ये मजाक कर रहे हैं। बाकी आपको क्या लगता है बताना कमेंट बॉक्स में। बट शायद कहीं ना कहीं टोटल गेमिंग को उनके फेस रिवील से उनको प्रॉब्लम हो रहा है, इसकी वजह से शायद वो ऐसा कुछ कर रहे हैं। जैसे कि Mythpat भी अपना फेस रिवील वाला एक स्टोरी सुनाए जिसमें वो बताए कि उनको कितना प्रॉब्लम हुआ था जब वो अपना फेस रिवील किए थे।
I think प्यार बहुत मिला, हेट भी बहुत मिला, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। जब मेरा फेस रिवील हुआ था, मुझे याद है मैं और उर्मिला खाना खाने गए थे, सेलिब्रेट करने गए थे। मैं कमेंट्स तभी भी पढ़ रहा था एंड बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था यार फुकट में कर दिया फेस रिवील, क्यों किया फेस रिवील, व्हाटएवर, लाइक ऐसे बहुत सारे हेट कमेंट्स थे। एंड मुझे ऑनेस्टली उस टाइम को बहुत बुरा डीमोटिवेटेड थोड़ा बहुत लगा था, क्योंकि ऐसा लगने लगता है यार कि शिट अभी तक तो अच्छा चल रहा था यार यूट्यूब पे सब कुछ, अभी फेस रिवील करने के बाद गया क्या सब व्यूज डाउन हो जाएगा, बट हो गया था वो ऑलरेडी फेस रिवील। एंड उसके बाद मैं डर गया था, लेकिन तुम लोगों ने सपोर्ट जो दिखाया उसके बाद I think channel ऐसा था फिर बूम हो गया पूरा।
ऑल्सो Mythpat Triggered Insaan को एक चीज के लिए चैलेंज किए, वो क्या है आप देखो खुद।
This contains all the input and output files, all the libraries.
भाई ये सब मुझे भी थोड़ा बहुत आता है यार। क्या होना चाहिए, मी वर्सेस निश्चय का कोडिंग कंपटीशन होना चाहिए। निश्चय मैं तुझे चैलेंज करता हूँ, you versus मी, तू बता जो करने का है वो करते हैं, कोडिंग करते हैं, फुल ऐसा प्रोग्रामिंग करते हैं एंड देखते हैं कि तू और मेरे में कौन ज्यादा काबिल तारीफ कंप्यूटर इंजीनियर है। डन? बता, एक्सेप्ट करता है तो बता चैलेंज मेरा। बट
ओके, नेक्स्ट बात करते हैं Thugesh के बारे में। सो Thugesh अपने लेटेस्ट वीडियो के अंदर UK07 Rider को रोस्ट तो किए, बट जिस तरीके से अनुराग डोभाल के साथ बिग बॉस घर के अंदर ट्रीट किया गया वो चीज देखकर Thugesh को भी अच्छा नहीं लगा है। इस पे क्या बोले हैं वो आप देखो।
पूरा घर ट्राई कर रहा था कि यूके भाई को निकाले बाहर, बट ये चैनल का फॉर्मेट है जोक्स करना, इसके लिए हम जोक्स करते हैं। But I really feel for UK भाई, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए था। ऐसे देखे तो हम पूरी एक कम्युनिटी है एंड कोई यूट्यूबर अगर जाता है तो वो कैसा भी खेले हम लोग उसको क्रिटिसाइज करते हैं, ओके, हम जोक्स बनाते हैं, लेकिन एंड ऑफ the day अगर कोई यूट्यूबर के साथ बुरा करे तो बुरा तो लगता है। अगर उनसे वॉक ऑफ शेम कराया गया, अगर उनके क्लिप्स डिलीट किए, स्पेशली अगर उनके घर वालों से बातचीत नहीं करने दी, घर वालों की क्लिप उन तक पहुंचा ही नहीं, तो आदमी बीटी में आ जाता है घर के अंदर, समझा। एंड वन मोर थिंग, अगर हमें कभी आता है बिग बॉस का ऑफर तो ये हरकत है देख के हम तो अब ना जाए। एक टाइम पे हमारा मूड था, लेकिन अब तो हम ना जाए, अनलेस एंड अनटिल हमको एक हफ्ते का 1 करोड़ दे दे फिर हम जाए, लेकिन उसके अलावा हम ना जाए। बट उस चीज के लिए हम लोग स्टैंड करते हैं यूके भाई के साथ। बाकी तो क्या, अभी गाड़ी के एक्सीडेंट होंगे तो हम लोग करेंगे, देखेंगे, सपोर्ट करेंगे।
ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।